दोस्तों, हम आपको बता दें कि अमेरिका के लिए इजराइल का सपोर्ट करना अब गले की हड्डी बन गया है। जंग का इकतीसवां दिन है और कोई बीच का रास्ता निकलता हुआ सामने नहीं आ रहा है। और अमेरिका का हाल ये हो गया है कि वो दो चक्कियों के पार्ट के बीच में हो गया। एक तरफ तो मिडिल ईस्ट और दीगर ममालिक हैं जो अमेरिका पर दबाव बना रहे हैं कि इसराइल को सीज फायर के लिए समझाओ भाई, और दूसरी तरफ अब इसराइल है जो उस जिद्दी बच्चे की तरह हो चुका है जो ज्यादा लाड प्यार के बाद अकड़ जाता है, क्योंकि पुचकारा तो अमेरिका ही नहीं था ना उसको। अब अमेरिका हर जगह मारा मारा फिर रहा है, लेकिन बीच का कोई हल निकलता हुआ सामने नहीं आ रहा। अब जो बाइडेन तो नजर आ नहीं रहे हैं, उन्होंने अपने विदेश मंत्री को आगे कर दिया है, एंटनी ब्लिंकन को, ताकि अरब वर्ल्ड के नेताओं इजराइल और फिलिस्तीन के बीच बातचीत का एक रास्ता वो तैयार कर पाए, जो हालात हैं वो बद से बदतर ना हो जाएं, इसके लिए कोशिश की जा रही है और चक्कर पे चक्कर काटे जा रहे हैं, जिसके चलते ब्लिंकन ने धुआंधार तरीके से तुर्की, Iraq, Israel, West Bank, Jordan और साइप्रस का दौरा कर डाला है, पर कुछ फायदा नहीं हुआ। इजराइल इस बात पर अड़ा है कि जंग जीतकर वो बंधक को छुड़ाएगा और फिलिस्तीन कह रहा है कि बंधकों के बदले बंधक दिए जाएं, तब हम इस बारे में सोचेंगे। तो जंगबंदी अभी ऐसे में होती नजर नहीं आ रही है। अब चैलेंज ये है कि ब्लिंकन चाहते हैं कि गजा मदद जो पहुंचनी चाहिए, इंसानी मदद पहुंचनी चाहिए, उस उस एक पर्टिकुलर टाइम के लिए ना जंग रुक जाए और बंधक भी छुट जाए, ये अमेरिका चाहता है। लेकिन नेतन्याहू ने यहां जंगबंदी करने के लिए साफ मना कर दिया है। उन्होंने कहा कि ये तब तक मुमकिन नहीं है कि जो गजा के लोग हैं जिन्होंने इजरायलियों को बंधक बनाया हुआ है वो खुद से ना छोड़ दें बंधकों को, तो तब तक हम नहीं सोच सकते इस बारे में। ब्लिंकन जो है जॉर्डन के अम्मान भी गए और वहां पर उस मीटिंग के अंदर मिस्र भी मौजूद था, कतर भी मौजूद था और यूएई, सऊदी अरब के आला जो एम्बेसडर्स हैं, सफीर हैं, वो तमाम लोग मौजूद थे। उनसे मुलाकात हुई, मीटिंग हुई और इस मीटिंग में फिलिस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन है जिसे पीएलओ भी कहा जाता है, उसके जनरल सेक्रेटरी भी वहां मौजूद थे, जहां पर युद्ध विराम का आवाहन भी हुआ कि भाई जंग रोको। लेकिन यहां आप देखिए कि ब्लिंकन ने ये कहते हुए ऐतराज जता दिया कि अगर गजा में जंगबंदी हो जाएगी तो जो हमास है उसे मौका मिल जाएगा कि वो सोच ले, हिकमती हमले कर ले और इसराइल पर बढ़ चढ़ के हमला बोल दे। अमेरिका ने ये बोल दिया। अब दो तरफ की बात देखें, एक तरफ तो कहता है कि इंसानी मदद पहुंचानी है इसलिए थोड़ी देर के लिए जंगबंदी कर दो, लेकिन जो पूर्ण जंग बंदी है, जो असल हल है, उसी की तरफ अमेरिका नहीं जाना चाहता और इसी के चलते इसराइल भी नहीं जाना चाहता। तो यहाँ पे साजबाज का दोनों का जो संबंध है हम देख पा रहे हैं।
खैर, इस मीटिंग में अमेरिका को जॉर्डन की एक ऐसी लताड़ भी पड़ी ना, जिसे अमेरिका भूल भी नहीं पाएगा। तो जॉर्डन के अंदर जो उनके विदेश मंत्री हैं, उन्होंने अमेरिका से ये साफ कह दिया कि ये जो आप कर रहे हो, कह रहे हो, इसका कोई लॉजिक नहीं है। क्यों अमेरिका ने ये कह दिया कि इजराइल जो कुछ भी गजा में कर रहा है, जो कत्लेआम कर रहा है, जो बम बरसा रहा है, जो मिसाइल फेंक रहा है, वो अपने डिफेंस में कर रहा है, आत्मरक्षा में कर रहा है। अब भला सोचिए, इतने जो बेजुबान लोग वहां मारे जा रहे हैं, बेकसूर लोग मारे जा रहे हैं, बच्चे, औरतें, बुजुर्ग, भाई उनसे क्या डिफेंस मांग रहे हैं आप अपने लिए? वो क्या कर रहे हैं आपका, आपका क्या उखाड़ रहे हैं? कुछ तो नहीं कर रहे ना। तो ऐसे में जॉर्डन के जो विदेश मंत्री हैं, फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने साफ कह दिया कि आप जो ये कह रहे हैं ये कतई गलत है, हम इसको कबूल नहीं करेंगे। और जो इजराइल कर रहा है गजा के अंदर सरासर वो जुर्म है, मजालिम है और कत्लेआम है, इसको तो कबूल नहीं किया जाएगा, ये कहकर वो तो डिफेंस में कर रहा है। अब देखो, तुर्की का भी दौरा होने वाला है और तुर्की का दौरा भी बेनतीजा ही रहेगा, जाहिर सी बात है, क्योंकि अमेरिका बहुत शातिर तरीके से यहाँ पर चल रहा है, वो बातें भी कर रहा है, इजराइल को पीछे से थपथपा भी रहा है। अब ये ही असल पॉलिटिक्स होती है, यही पॉलिटिक्स होती है। तो इजराइल को समझाने के बजाय अमेरिका इधर उधर चक्कर काट रहा है। भाई इजराइल को इतना सपोर्ट जो पहले ही मिल चुका है कि अब उसके नाज नखरे इतने हो गए हैं कि वो किसी की नहीं सुन रहा, और यूनाइटेड नेशन की तो कोई हैसियत ही नहीं है इजराइल के सामने कि उनकी बात भी वो सुन ले। अमेरिका का ये जो भी रुख है वो बहुत शको शुबा वाला है। एक तरफ वो वकालत करता है कि इंसानी मदद और बंधकों को छोड़ने के लिए आप जंग रोक दो, वहीं दूसरी तरफ वो स्वेज नहर में गाइडेड मिसाइल से लैस परमाणु सबमरीन तैनाती कर रहा है। जी हाँ, परमाणु वाली जो पनडुब्बियां हैं उनको तैनात किया गया है स्वेज नहर के आसपास। और इस पर उनका उसने तर्क जो दिया, कहना यह है कि भाई इलाकाई तनाव को देखते हुए हम ऐसा कर रहे हैं ताकि कुछ कम हो जाए, जबकि ये सबको पता है, साफ पता है कि अरब देश इजराइल पर धावा ना बोल दे, इसीलिए वो चाह रहा है कि जो फारस की खाड़ी है, स्वेज नहर है, उसके आसपास वो अपने जो ये ऐसे फौजी बेड़े हैं वो तैयार कर दे ताकि इजराइल को एक प्रोटेक्शन लेयर मिल जाए, एक सुरक्षा कवच तैयार हो जाए। ये सारी बातें अमेरिका जो सामने दिखा रहा है असल में कुछ और है। भाई क्या आप चाहते हो? आप जंग रुकवाना चाहते हो तो ये बात करो ना। आप एक तरफ हथियार सप्लाई कर रहे हैं, एक तरफ उसकी पीठ थपथपा रहे हैं, और अब इजराइल का ये हाल है कि वो किसी की सुन भी नहीं रहा है। आपको बता दें कि फिलिस्तीन में जितने लोग मर गए हैं सुनकर चौंक जाएंगे, दस हजार के आसपास आंकड़ा छूने जा रहा है, जिसमें चार हजार से ऊपर तो सिर्फ बच्चे हैं जो मर गए हैं वहां पे, जिसकी वजह से पूरी दुनिया गुस्से में है और दो धड़ों में बट गई है। हालात ये हो गए हैं कि तीसरा वर्ल्ड वॉर होने की पूरे पूरे आसार हैं।
इजराइल को अगर अमेरिका सपोर्ट है तो फिलिस्तीन के साथ भी रूस आ गया है, नॉर्थ कोरिया आ गया है, चीन आ गया है, जो आलमी सतह पर काफी ताकतवर मुल्क हैं। तो जो फिलिस्तीन अपने बचाव के लिए कभी किसी जमाने में गोली का जवाब गुलेल से देता था, आज उसके पास गोली के जवाब में बारूद है, बम के जवाब में मिसाइलें हैं, तो वो भी अपनी पूरी प्रोटेक्शन कर रहा है। नितिन नेतन्याहू ने सोचा था कि इस बार वो अवाम के बीच अपनी गिरती हुई जो साख है, इमेज है, उसको बचा लेगा, लेकिन बंधक तो छुड़ाए जा नहीं रहे हैं। तो इसराइल के लोग भी जो हैं अब नेतन्याहू के एकदम अगेंस्ट हो गए हैं, वहां लगातार प्रोटेक्शन हो रहे हैं, नेतन्याहू के इस्तीफे की बात चल रही है। तो आपको ये बता दें कि नेतन्याहू को भी ये बहुत घाटे का सौदा जो है साबित होने वाला है। और नेतन्याहू ही एकमात्र ऐसे इंसान हम कहेंगे जिसने इस पूरी दुनिया को तीसरे युद्ध के, तीसरे विश्व युद्ध के दहाने पर ला खड़ा किया है। और अभी भी वक्त है कि अगर जंग रुक जाए, वरना अगर तीसरा युद्ध हुआ तो इसका असर हम पर भी होगा, आप पर भी होगा, भारत पर होगा ही। राहत इंदौरी की एक शेर है, उसकी एक लाइन मुझे याद आ रही है कि लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। आप भी गौर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, देखते रहिए The Nation.